नमस्कार दोस्तों स्वागर्थ करता हूँ आप सभी को टेकिराच यूट्यूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने ओपो एक्स फाइफ या फिर किसी भी ओपो मॉबाइल में इनसफिशेंट स्टोरेज प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्फ कर सकते हो यहां पर देखिए दोस्तों क्या होता है कि हम अपने मॉबाइल में जो है हमारे पास जो है 6GB या फिर 12GB या फिर 34GB का जो है हमारे पास स्टोरेज रहता है लेकिन यहां पर स्टोरेज जो है हमारे पास इतना होने के बावजूद हम कम एप्लिकेशन चलाने के बावजूद करने से पहले आपको बता दूँ कि दोस्तों यह दे आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर दीजे साथ ही साथ बेल आइकोन को भी दबा देना और इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी कर दीजेगा और दोस्तों यहां प पता भी नहीं चलता है और हमारे mobile के inbued software से ही क्या होता है कि कभी-कभी बहुत सारे duplicate file create हो जाता है हमने फोटो कोई खीचा फोटो का duplicate बन जाता है कभी कोई document file दोता है वो duplicate बन जाता है वीडियो duplicate बन जाता है ठीक है उसके वज़े से यहाँ पे 30% storage वो बिना मतलब के खाके रहता है ठीक है तो इसके लिए दोस्तों आपको यह application डाउनलोड करना है और इसे open करना है ठीक है अभी दोस्तों यह application के जरीए से भी कैसे fix करना है बताऊंगा आगे और भी दो तरीका बताऊंगा कैसे आप storage problem को fix कर सकते है वीडियो के साथ बने रहेगा तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है simply आपको यहाँ पे चलिए मैं back आता हूँ यहाँ और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है full duplicate scan पे click कर पड़ा हुआ है मेरे यहाँ पे आप देख सकती हूँ ठीक है अभी देखें यहाँ पे 180 फाइल पड़ा हुआ duplicate आप सोच के देखें एक फाइल यदि 10 MB का रहेगा तो आप सोच के देखें यहाँ पे 180 फाइल कितना होगा 1.8 GB का आपके अंदर में fall to guy space जो है वो खाके आपका एक उपाई जिसके मदद से आप duplicate फाइल जो है वो डिलेट कर सकते हैं अभी दूसरा तरीका क्या है कि दोस्तों आपको अपने मुबाइल के सेटिंग्स पर जाना है और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको application manager पर आपको जाना है हर मुबाइल में अलग Twitter Instagram WhatsApp हो गया इसमें क्या होता है कि दोस्तों हमारा जो है डाटा जो है हम सर्च करते हैं लोगिन वगरा करते तो वह सारा डीटेल्स सेव होके रहता है ठीक है हमारा यहाँ पर inbuilt memory के अंदर तो इसी के वल जैसे हमारा जो है space बहुत ही कम हो जाता है अभी सपोस्कि मैंने Facebook को open किया यहाँ पर अभी यहाँ पर storage usage में चला गया तो आप देख सकती कि 417 total यहाँ पर MB यह मतलब लेके रखा है ठीक है अभी इस से हटाने के लिए आपको क्या करना है clear data पर क्लिक करना है और उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको cleared कर देना है अभी cleared करने के बाद मे क्या होगा कि दोस्तों आप देख सकते 129 पर आ चुका है ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर कम से कम 300 MB आपका बच चुका है तो यह करने के बाद सिर्फ इतना ही है कि आपका facebook logout हो जाएगा आपको re-login करना होगा तो दोस्तों यह एक तरीका है एक एक one by one करके आप यह data clear कर स रखते है रिसेट करने के बाद में क्या होगा कि जितना भी application का data usage वगरा है वो सारा खतम हो जाएगा तो खतम होने के वज़े से आप re-application install करेंगे तब आपका storage काफी आपके पास बच जाएगा तो यह तीन उपाय था दोस्तों मैंने आपको बता दिया तो उम्मीद करत आपको बीडियो पसंदाएगा थैंक्स वोग्ट